Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं हूं इलाश और आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट एसे को, और ये एसे होगा Communal Violence पे, threat to indian diversity. ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है आप सभी के लिए, इसको आप जरूर तैयार कर लेना। साथ ही साथ इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट को देख लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके जितने ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो सभी आपको मिल जाएंगे जिनको आप कवर कर सकते हो और प्रिपेयर कर सकते हो, राइट। और अच्छे से सारे ही टॉपिक्स को प्रिपेयर कर लेना। साथ ही साथ आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको एसे, प्रेसी और कॉम्प्रिहेंशन तीनों के लिए मिल जाएगी। यहाँ पर आपको हंड्रेड प्लस एसे के टॉपिक्स मिल जाएंगे जो मोस्ट एक्सपेक्टेड हैं, जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और यहाँ पे आपको सारे के सारे टॉपिक्स लेटेस्ट पैटर्न पर मिलेंगे, विद इन वर्ड लिमिट मिलेंगे। और यहाँ पे साथ ही साथ कॉम्प्रिहेंशन और प्रेसी के भी आपको प्रैक्टिस सेट्स मिल जाएंगे, इनको आप प्रैक्टिस कर सकते हो। और लोएस्ट कॉस्ट में आपको बुक्स मिल जाएंगे, एडिशनल थर्टी परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स पे इन बुक्स को ले सकते हो और अपनी तैयारी को और भी बेहतर तरीके से कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं अच्छी क्लास को, let's start. So friends, starting हम लोग यहाँ पे करेंगे इंट्रोडक्शन से। लिखना कैसे है देख लेते हैं। India has been a land of unity in diversity with people from different religions, social, linguistic and cultural backgrounds living together in harmony. ठीक है, यहाँ पे आप इस तरह से लिख सकते हो, स्टार्टिंग कर सकते हो कि इंडिया जो है एक land of unity in diversity है, जहाँ पे लोग अलग-अलग बेसिकली रिलीजन के, सोशल, लिंग्विस्टिक और कल्चरल बैकग्राउंड्स के लोग साथ मिलके हारमोनी में रहते हैं, right. The word Vasudhaiva Kutumbakam emerge from our great religious book Upanishad, which means the world is our one family. ठीक है, जो वसुधैव कुटुंबकम की भावना है, फीलिंग है, और ये जो टर्म है, ये वर्ड ही बेसिकली भारत से ही मिला है, उपनिषद से बेसिकली शब्द को लिया गया है, जो जिसका मतलब है जो पूरा विश्व है वो एक फैमिली, एक परिवार है, right. Our incredible history, remarkable culture and marvellous civilization provide a unique image among the other countries in the world. ठीक है, यानी कि आप कह सकते हो हमारा जो इनक्रेडिबल हिस्ट्री रही है, रिमार्केबल कल्चर, मार्वलस सिविलाइजेशन रही है, ये सभी एक तरह से यूनिक इमेज जो है हमारी कंट्री को प्रोवाइड करते हैं पूरे विश्व में। ठीक है, हमारी कंट्री इसी वजह से अलग मानी जाती है, right. Instead of these qualities, we have to face some inhuman incidents sometimes like communal violence, racial violence, terrorism, etc. ठीक है, इन सभी क्वालिटीज़ के बावजूद भी हमें कभी-कभी कुछ इनह्यूमन इंसिडेंट्स देखने को मिलते हैं, चाहे वो Communal Violence के फॉर्म में हो, रेशियल वायलेंस हो या फिर आपका टेररिज्म हो, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे आप स्टार्टिंग कर सकते हो, इसकी लुक लिख सकते हो।
और इंट्रोडक्शन थोड़ा सा यूनिक होना चाहिए, इसकी वजह से आपको कुछ ऐसा लिखना होगा जो थोड़ा सा आउट ऑफ द बॉक्स हो जाए, ठीक है। थोड़ा सा अलग इंट्रोडक्शन अगर आप लिखोगे तो बहुत ही बेहतर रहता है, ठीक है। तो बिल्कुल सेम स्टार्टिंग ना करके टॉपिक से आप थोड़ा सा उसको भूमिका बना के अगर लिखोगे तो बेहतर है, राइट। तो स्टार्टिंग आपको क्लियर हो गई होगी कैसे आप इसकी कर सकते हो, राइट। आगे मूव करते हैं friends. These activities have deteriorated our secular and peaceful system. Communalism has emerged as a big threat to India. It means a strong attachment to one's own community. Right, मतलब यहाँ पे इस तरह से आप कह सकते हो जो एक्टिविटीज़ हैं, इन एक्टिविटीज़ के थ्रू हमारा जो सेक्युलर और पीसफुल सिस्टम है वो डिटेरिएट होता जा रहा है, ठीक है, ख़राब होता जा रहा है। और साथ ही साथ जो कम्युनलिज्म है एक बिगेस्ट थ्रेट के रूप में आप इसको इमर्ज कर सकते हो, कह सकते हो कि एक इमेज जो है हमारी कंट्री की इससे ख़राब हो रही है और एक तरह से ये एक तरह से बिग थ्रेट के रूप में इमर्ज हो रहा है, राइट। जो कम्युनिज्म है उसका सिंपल सा मतलब यही होता है कि स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट हो जाती है अपनी खुद की कम्युनिटी के लिए, right. In popular discourse in India it is understood as unhealthy attachment to one's own religion, ठीक है, मतलब अपने खुद के रिलीजन के लिए एक तरह से अनहेल्दी अटैचमेंट हो जाना, इसको ही हम कम्युनिज्म कह सकते हैं, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे आप इसको लिख सकते हो। इसके अलावा देखो, it promotes orthodox beliefs, intolerance and hatred among other religions and thus divides the society, ठीक है। यहाँ पे आप कह सकते हो इसकी वजह से ऑर्थोडॉक्स बिलीफ्स जो हैं वो डेवलप होने लगते हैं, इंटॉलरेंस जो है वो बढ़ता है सोसाइटी में, हेट्रेड जो है अदर रिलीजन्स के प्रति वो भी बढ़ती है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि हमारी सोसाइटी जो है वो बिखरने लगती है, डिवाइड होने लगती है, right. Recently New Delhi has witnessed one of the worst communal violence in the history based on the Citizenship Amendment Act CAA and National Register of Citizen NRC, ठीक है। CAA और NRC को लेकर के जो communal violence हुआ वो आप सभी ने देखा, उस इंसिडेंट्स के बारे में भी यहाँ पे आप लिख सकते हो, राइट। तो ये सारी चीज़ें जो है एक तरह से कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट करती हैं, काफ़ी ज़्यादा जो है प्रभावित करती हैं, राइट। तो यहाँ पे रीसेंट इंसिडेंट्स जो हैं वो भी आप इंक्लूड कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। इसके बाद आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Other examples include mob lynching and Babri Masjid killings are very heart wrenching incidents, ठीक है। अदर एग्जाम्पल्स आप जैसे जैसे जो इंसिडेंट्स है मॉब लिंचिंग के देखने को मिलते हैं कई जगह पे, बाबरी मस्जिद किलिंग्स, ये सभी जो है हार्ट रेंचिंग इंसिडेंट्स थे जो कि हो चुके हैं ऑलरेडी और टाइम टू टाइम देखने को मिलते भी हैं कई सारे incidents, right. Communal tensions and riots have been incessantly increasing since independence, ठीक है। अब जो कम्युनल टेंशन और कम्युनल राइट्स हैं वो लगातार जो है कहीं ना कहीं आफ्टर इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस के बाद से देखने को मिले और तेज़ी से बढ़े भी हैं, Whenever these incidents take place for whatever reasons, minority interest get threatened. ठीक है, आप ये कह सकते हो कि कभी भी किसी भी कारणवश अगर इस तरह के इंसिडेंट्स होते हैं तो उससे क्या होता है, जो माइनॉरिटी इंटरेस्ट है वो कहीं ना कहीं थ्रेटन होता है, right. This is mainly due to the reason that one feels his religion is being neglected than the other. ठीक है, ऐसा इसलिए ही होता है क्योंकि जो पर्सन है उनको, जो माइनॉरिटी पर्सन है, जो माइनॉरिटी रीजन उनको फील होता है कि उनका रिलीजन जो है उसको निगलेक्ट किया जा रहा है अदर्स के द्वारा, right. Moreover, political parties prompts the people according to their interest, which promotes communal gulf between the communities. ठीक है, जो पॉलिटिकल पार्टीज है वो भी एक तरह से उकसाती हैं लोगों को अपने इंटरेस्ट के हिसाब से, जिससे क्या होता है कि जो कम्युनल गल्फ है कम्युनिटीज़ के बीच में वो भी डेवलप होना शुरू हो जाता है। उसकी वजह से भी कम्युनल टेंशन्स और Communal Violence के इंसिडेंट्स आगे देखने को मिल सकते हैं, राइट। तो ये सारी चीज़ों को यहाँ पे आप जो है अच्छे से इलेबरेट कर सकते हो। आगे दोस्तों बढ़ते हैं, इसके अलावा आगे मूव करेंगे। Media sometimes spread rumours which results in further tensions. ठीक है, यहाँ पे आप कह सकते हो जो एक तरह से मीडिया है वो भी कई बार ऐसे ही र्यूमर्स जो है स्प्रेड कर देती है जिसकी वजह से फर्दर टेंशन्स बढ़ जाती हैं। इसके अलावा uneven developments, poverty and unemployment aggravates insecurity in the minds of the common man, which make them vulnerable to political manipulations. ठीक है, यानी कि अनइवन जो डेवलपमेंट्स हैं, पॉवर्टी है, गरीबी है, अनएम्प्लॉयमेंट की सिचुएशंस हैं, ये सभी एक तरह से कहीं ना कहीं एग्रावेट्स करते हैं, ये सभी बढ़ावा देते हैं जो इनसिक्योरिटी है कि जो कॉमन पर्सन है, कॉमन मैन है, उनके माइंड में, साधारण आदमी के माइंड में। ठीक है, जिससे क्या है कि वो और भी ज़्यादा पॉलिटिकल मैनिपुलेशंस के वल्नरेबल हो जाता है, आसानी से मैनिपुलेशन हो जाता है, right. Communal violence has not only caused social impacts but also economic loss to the country. ठीक है, अब देखो Communal Violence से ना केवल सोशल इम्पैक्ट पड़ता है, इसका इकोनॉमिक लॉस भी होता है हमारी कंट्री को, right. In order to curb it, proper checks on social media instigating differences among people and news taking sites is required. ठीक है, आप कह सकते हो इसको कर्व करने के लिए, इसको रोकने के लिए प्रॉपर चेक्स होना चाहिए, प्रॉपर तरीके से इंस्टिगेटिंग एज सोशल मीडिया जो डिफरेंसेस क्रिएट कर रहे हैं लोगों के बीच में, और जो न्यूज़ जो एक तरह से किसी की साइड्स ले रही हैं, उस चीज़ों को एक तरह से रोकने की ज़रूरत है, right. Apart from this there should be a peace committee in vulnerable areas. ठीक है, इसके अलावा जो वल्नरेबल एरियाज है वहाँ पे प्रॉपर पीस कमिटीज़ भी होनी चाहिए, ताकि इस तरह के इंसिडेंट्स को वहीं पे शुरुआत होने से पहले ही जो है उनको दबाया जा सके, रोका जा सके, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे आप इसके सोल्यूशन भी दे सकते हो कि इसके रिगार्डिंग करना क्या चाहिए, फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट क्या होना चाहिए, राइट।
इसके अलावा आगे दोस्तों मूव करते हैं फाइनली हम लोग कंक्लूजन की ओर। There is a need of minor welfare scheme to be implemented efficiently that can address the challenges and discrimination faced by them. ठीक है जी, माइनॉरिटी वेलफेयर स्कीम्स की भी ज़रूरत है ताकि जिन्हें प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट किया जा सके और जो जो इश्यूज़ हैं, जो चैलेंजेस हैं और जो डिस्क्रिमिनेशन है बेसिकली एड्रेस, उनको भी एड्रेस किया जा सके जो कि बेसिकली कम्युनिटीज़ जो हैं फेस कर रही हैं, राइट। इसके अलावा strong legal actions along with the policy of zero tolerance toward the violence will help. ठीक है, लीगल एक्शन भी होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग लीगल एक्शन होना चाहिए, साथ ही साथ इंटॉलरेंस की पॉलिसी होनी चाहिए कि भाई किसी भी तरह का जो ज़ीरो टॉलरेंस होना चाहिए वायलेंस के अगेंस्ट, जिससे कि लोगों में डर भी हो इसके रिगार्डिंग, राइट। साथ ही साथ value based education should be promoted which help people to understand the difference between right और रॉन्ग। ठीक है, वैल्यू बेस्ड एजुकेशन जो है उसको भी प्रमोट किया जाना चाहिए ताकि लोगों को सही और गलत में डिफरेंस पता हो सके, सही और गलत का डिफरेंस उनमें आ सके, right. As unity in diversity has been a strength of India, therefore it is necessary to uphold the same concept for long lasting peace and development in our nation. ठीक है, यानी कि आप कह सकते हो जो यूनिटी इन डाइवर्सिटी है वो एक स्ट्रेंथ है हमारी कंट्री के लिए और इसीलिए नेसेसरी हो जाता है कि हम सेम कॉन्सेप्ट जो है को यूज़ करें लॉन्ग लास्टिंग पीस और अपने कंट्री के डेवलपमेंट के लिए, राइट। तो इस तरह से दोस्तों आप इस टॉपिक को बेस्ट तरीके से लिख सकते हो और आई होप आप लोगों को समझ आया होगा लिखना कैसे है अगर ये टॉपिक आपके एग्ज़ाम में आ जाता है तो, राइट। तो इसी तरह से आप इसको तैयार करते रहिए बढ़िया से, बाकी के टॉपिक्स को भी तैयार कर लेना। साथ ही साथ आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, इस पर आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन भी मिल जाएगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो और कमेंट सेक्शन में ही पिन किया हुआ है, वहाँ से भी आप कर लोगे। साथ ही साथ ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करेगा इस वीडियो को, शेयर करेगा अपने सभी दोस्तों में और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.